को फर्स्ट बनाना है, बिहारियों को फर्स्ट बनाना है। पर साथियों, ये काम Chirag Paswan अकेला नहीं कर सकता। Chirag Paswan ने कभी भी मेरे नेता, मेरे पिता आदरणीय रामविलास पासवान जी के आदर्शों को झुकने नहीं दिया। ये Chirag Paswan और लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास की ताकत है।
लोक जनशक्ति पार्टी के पूर्व अध्यक्ष Chirag Paswan ने रविवार को कहा कि हर दल उनकी पार्टी को अपने खेमे में रखना चाहता है। पासवान के इस बयान से यह संकेत मिलता है कि वह बेहतर पेशकश करने वाले के साथ जा सकते हैं। राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की सहयोगी एलजेपी को बिहार में विपक्षी महागठबंधन की ओर से अपने पाले में करने के प्रयास किए जा रहे हैं। महागठबंधन में कांग्रेस, राष्ट्रीय जनता दल और तीन वामपंथी दल शामिल हैं। साहिबगंज विधानसभा क्षेत्र में एक रैली को संबोधित करते हुए Chirag Paswan ने संकेत दिया कि वह विकल्पों पर विचार कर रहे हैं और बेहतर पेशकश करने वाले खेमे में शामिल हो सकते हैं। चिराग ने कहा, मैं यहाँ संवाददाताओं की भीड़ देख सकता हूँ, जो यह जानने के लिए उत्सुक है कि Chirag Paswan किसके साथ रहेंगे। मैं उन्हें बताना चाहता हूं कि Chirag Paswan केवल बिहार के लोगों के साथ जुड़े हुए हैं। उन्होंने कहा, हर पार्टी, हर गठबंधन चाहता है कि Chirag Paswan उसके साथ रहें। ऐसा इसलिए क्योंकि लोग उनके बिहार फर्स्ट, बिहारी फर्स्ट दृष्टिकोण से प्रभावित हैं, जो राज्य को पुराने पिछड़ेपन से बाहर निकालना चाहता है। Chirag Paswan ने अपने भाषण में खुद को शेर का बेटा बताते हुए अपने दिवंगत पिता रामविलास पासवान के सच्चे उत्तराधिकारी के रूप में पेश करने का प्रयास किया। एलजेपी ने 2019 में लोकसभा की छह सीटों पर चुनाव लड़ा था और उन सभी पर जीत हासिल की थी। हालांकि चिराग ने जदयू प्रमुख और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और एलजेपी विभाजित करने वाले अपने चाचा और केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस का नाम लेने से परहेज किया, लेकिन उन्होंने उन साजिशों के बारे में विस्तार से बात की जिनका उन्हें सामना करना पड़ा। चिराग ने कहा कि इन साजिशों का उद्देश्य उनके घर परिवार और पार्टी को तोड़ना था, लेकिन मैंने दिखाया है कि Chirag Paswan को डराया नहीं जा सकता। Chirag Paswan ने कहा है कि उनकी अगुवाई वाली लोक जनशक्ति पार्टी हाजीपुर से चुनाव लड़ेगी, जहां से उनके पिता पासवान ने कई बार चुनाव जीता था और इस सीट का प्रतिनिधित्व फिलहाल उनके चाचा और राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के प्रमुख पारस करते हैं। पारस ने साफ कर दिया है कि वह हाजीपुर सीट से फिर से चुनाव लड़ेंगे। आरएलजेपी के प्रवक्ता श्रवण अग्रवाल ने कहा, हाजीपुर या हमारी पार्टी की अन्य चार सीटों में से किसी को भी छोड़ने का कोई सवाल ही नहीं है। हमें यकीन है कि बीजेपी हमारे दावे का सम्मान करेगी, क्योंकि हम राजग के स्वाभाविक सहयोगी हैं। उन्होंने कहा, उन्हें दूसरी तरफ से प्रस्ताव मिल रहा है, लेकिन कोई भी इस तरह के प्रलोभन के साथ हमारे पास आने की हिम्मत नहीं कर रहा है।
हालांकि महागठबंधन के किसी भी नेता ने सार्वजनिक तौर पर यह नहीं कहा है कि चिराग को क्या प्रस्ताव दिया गया है, लेकिन सूत्रों का कहना है कि चिराग को छह से अधिक सीटें दी जा सकती हैं। बीजेपी नेताओं ने नाम गुप्त रखने की शर्त पर कहा कि चाचा और भतीजे के बीच झगड़ा एक मसला है और पार्टी चिराग की लोकप्रियता को देखते हुए उन्हें खोने का जोखिम नहीं उठा सकती है, लेकिन पारस से भी मुंह नहीं मोड़ना चाहती है। रैली के बाद हवाई मार्ग से दिल्ली रवाना होने के लिए पटना पहुंचे चिराग ने पत्रकारों के सवाल का कोई सीधा जवाब नहीं दिया। उन्होंने कहा, जहां तक चुनाव पूर्व और सीट बंटवारे का सवाल है, इसे अंतिम रूप दिया जा चुका है और हम कुछ दिनों में विवरण साझा करेंगे।